दोस्तों, हमारे यहाँ जोरों शोर से धान की कटाई लग चुकी है और धान को काट करके किसान इसे ट्रॉली पर लाद करके और अपने खलियान में ले जा रहे हैं। वहाँ पर इसका अन्न निकालने का जो भी प्रोसेस है वो किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर मुझे एक प्रॉब्लम दिखा है। देखिए, यहाँ पर सर पर लाद करके इसे ले जा करके ट्रॉली पर लादा जा रहा है। अभी तो ये नीचे है तो ये ठीक है, लेकिन जब ये ऊपर तक लादा जाता है तो ये बहुत ज़्यादा पेनफुल होता है। इसके लिए सीढ़ी का यूज करना पड़ता है और कई बार तो ऐसा होता है कि सीढ़ी पर चढ़ करके और बोझे को जब उस पर लादा जाता है तो बोझा के साथ साथ आदमी भी गिर जाता है और बहुत बार इंजर्ड भी हो जाता है। तो ऐसे में आज की इस वीडियो में हम लोग एक ऐसा डिवाइस बनाने वाले हैं जिससे ना तो सर पर इस बोझे को उठाना पड़ेगा और ना ही ऊंचाई ऊंचाई पर लादने के लिए सीढ़ी का यूज करना पड़ेगा। यानी कि किसानों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हम लोग डिवाइस बनाने जा रहे हैं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर रोक दिया हूँ और इन सारे बोझे को मैं अपने डिवाइस से उठाने वाला हूँ और फिर उसके बाद ही ये ट्रॉली आगे बढ़ेगा यहाँ से। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए फाइनली हमारा ये मशीन पूरा तरह से बन के तैयार हो चुका है और ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा भी है। यहाँ पर देखिए उधर से दबाने वाला है और ये ऊपर नीचे हो जाएगा। नीचे करो तो यहाँ पर देखिए ये नीचे हो जाएगा और इसमें हम लोग बोझे को रख देंगे यहाँ से और वहाँ से दबाने के बाद ये सीधे ऊपर चला जाएगा। और साथ में हम लोग इसे आगे पीछे भी कर सकते हैं, यानी बोझे को लाद करके किसी भी डायरेक्शन में इधर से घुमा सकते हैं। जैसे कि इधर लादना है तो ऊपर करके हम लोग और ऐसे छोड़ सकते हैं। तो इधर लाओ। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, इधर है बहुत ही लंबा और इधर है ये बहुत ही छोटा और ऐसा लग रहा है कि ये बहुत ही कम कमजोर स्ट्रक्चर है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये एक तरह से ट्रायंगुलर शेप बनाया हुआ है और जब भी ट्रायंगुलर शेप हम लोग बनाते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत होता है। यहाँ देखिए, यहाँ पर देखिए ये दो लोहे के वायर लगे हुए हैं जो एक ट्रायंगुलर शेप इसे बना देता है और बहुत ही मजबूत स्ट्रक्चर भी बना देता है। लेकिन यहाँ पर एक इंजीनियरिंग प्रॉब्लम भी है यहाँ पर, जैसे कि ये बहुत ही लंबा है और इधर बहुत ही छोटा है, तो जब भी हम लोग उधर बोझे को रखेंगे तो इधर बहुत ज़्यादा वजन लगाना पड़ सकता है, लेकिन इसका भी सॉल्यूशन किया जा सकता है। अगर ये बहुत ज़्यादा भारी लग रहा है तो इधर हम लोग वजन डाल करके और इस चीज़ को हल्का कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए इसका टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए रामू वहाँ से रख दिया और अब मैं यहाँ से उठा करके और ट्रॉलर पर लादने का प्रयास करूँगा। हम्म, ओ भाई साहब, जैसा कि मैंने बोला था कि ये इधर बहुत ज़्यादा वजन लगाना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पर इधर बहुत ज़्यादा वजन वास्तव में लगाना पड़ रहा है, तो मैं यहाँ पर एक वजन लटका दे रहा हूँ मिट्टी से भरे हुए बोरे को, जिससे इधर बहुत ही कम वजन लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ से मिट्टी से भरे हुए बोरे को हम लोग ले जा रहे हैं। एक साइड हम लोग जैसे ही लगा देंगे तो इसका एफर्ट बहुत ही कम हो जाएगा और ये मिट्टी जो है ना बहुत ज़्यादा वास्तव में ये भी भारी है।
हो जाई इतना बा
हम्म। ओके, अब रखो। क्या रामू? ओके, तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये कितना मस्त तरीके से ये ऊपर उठ चुका है और देखिए इस, इसे मैं किस तरह से आसानी से ले जा रहा हूँ। और वहां पर आप चढ़ जाइए भैया। ओके, तो यहाँ पर देखिए अब वहां से आसानी से इसे उठा करके ट्रॉली में रख दिया जाएगा। दोस्तों ये वास्तव में बहुत ही कम एफर्ट लग रहा है इसको, इस बोझे को लादने में यहाँ पर। अभी देखिए इसको मैं फिर से लाद रहा हूँ। ये देखिए भाई साहब, ये कितना आसानी से उतना ऊपर तक चला गया है। और देखिए यहाँ पर ये दूसरा टाइम्स, और ये बहुत ही आसान है। देख सकते हैं थोड़ा सा भी एकदम से ऐसे लग रहा है कि जैसे इधर लगाया जा रहा है और उधर से ये आसानी से निकल जा रहा है। यहाँ पर देखिए। ओके, सबसे खास बात ये है कि इसे हम लोग इतना ऊपर तक, यहाँ पर देखिए, इसे हम लोग इतना ऊपर तक लाद सकते हैं। तो दोस्तों अब यहाँ पर रामू ट्राई करने वाला है और ये बताएगा इसके लिए ये कितना ज़्यादा हार्ड है। ले जाओ उस बोझे को लाओ, लंबाई नहीं है उसका, <laughs> हवा में टंगा जा रहा है। अरे ज़्यादा ताकत लग रहा है क्या तुमको? ओ भाई साहब इतना ऊपर, देखते हैं लेके आगे बढ़ जा रहा है कि नहीं। हालांकि जो खे, खेत में जो कोई रोड नहीं होता है, फिर भी देख सकते हैं ये कितना आसानी से चल जा रहा है। ताकत लग रहा है क्या रामू? हाँ हो गया? अरे भाई पूछने से पहले ही हो गया। अच्छा भैया ये आपका खेत है, आप भी ट्राई करेंगे क्या इस मशीन को? भाई साहब ओके, अरे ये तो बहुत आसानी से कर ले रहे हैं, खेत में भी आसानी से ये चल जा रहा है इसका व्हील। ओके रामू इसको रिसीव करो।
<laughs> फर्स्ट वर्क ओके ये देखिए भाई साहब, ये गया पार्सल हमारा, ये ट्रेलर के पास। <laughs> ज़्यादा तेज़ी में यहाँ पर तेज़ी हमारा निकल चुका है, देख सकते हैं। ये पार्सल का जो ट्रेलर ट्रेलर है, यही पलट चुका है और इसे हम लोग अभी सीधा कर रहे हैं। दोस्तों फाइनली हम लोग बहुत ही कम टाइम में इन सारे बोझे को ट्रॉली पर लाद चुके हैं और इस मशीन के मदद से यहाँ पर देख सकते हैं ये बिल्कुल परफेक्टली वर्क किया है। तो दोस्तों, ये था एक मशीन जिसे हम लोग बोझे को उठा करके और लाद सकते हैं। इससे पहले भी हम लोगों ने किसानों के लिए एक मशीन बनाया था, जो मैंने पिछले वीडियो में दिखाया है, आप नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ से देख सकते हैं। और इस तरह का अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है किसानों के लिए तो हम लोग उसको सॉल्व करने का ज़रूर प्रयास करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग साइंस वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।